वेलकम बेट टो माई चैनल हैपी पैमली ब्लॉग में आप सबका स्वागत है तो आज हम बनाएंगे साबुदाना की घीर तो यह देखिए यहां पर मैंने एक कटोरी सक्कर ली हुई है और यह कुछ सक्कर को मैंने पीस लिया है क्योंकि इलायची बहुत थोड़ी थी तो इस पेशल खीर है शरत्पूरि में में खीर का बहुत महत्तु है तो यह आप देख सकते हैं यहां फेसाबुदाने गल चुके हैं क्योंकि मैंने 1-2 गंटे के लिए रख दिया था और यह मैंने 2 लिटर के करीब दूद लिया है फुल क्रीम दूद है तो यह मैंने भी पकने के लिए रख दिया है सरत्पूरी में में कीर का बहुत मात है जैसा कि मैंने बता रहा है तो कीर को बना के और चंद्रवां की पूजा की जाती है और यह देखिए यहां पर हमारा दूद अच्छे से खॉल चुका है अब इसमें साबुदाने डाल देंगे और मदी आज पर फेले टेज आज पिसमें एक खॉल साज I again और इसके बाद हम मदी आज पर पकने देंगे जितनी ज्यादा पके गी इतनी हीं जह See हमारी खीर बन के आएगी तो जैसा कि मैंने आपको बताया सरत्पूरी मैं स्पेसल तो खीर में हमने सक्कर को और इलाची पाउडर दौनों डाल दिये हैं और इसको थोड़ी देर और पकने देंगे और इस कीर को बना के चंदरमा को प्रसाद दिया जाता है रात में और जैसा कि आप सबको मालूम है कीर को रात पर के लिए चट पर रखा जाता है क्योंकि कहते हैं कि आज के दिन अमरेद ब बन चुकी है तो हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे अब देख सकते हैं एकडम क्रीमी कीर बनके तयार होई है और इस कीर को दूसरे दिन खाने से जो चंदरमा के रोसनी में रात पर रखती जाती है अमरेद बरसा होती है जैसा कि मैंने बताया तो इसको काने से कोई भी बीमारी हो वो सारी बीमारियां दूर हो जाती है और इंसान बहुत सुख समरद्धी प्राप्त करता है तो इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट अच्छे से वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई